एक अजनभी हसीना से यू मुलाखा ओ गई हलो दोस्तों वेल्किम तो माई चानल तो आज जो सौंग सी हेंगे वो एक एवरग्रीन सौंग है एक अजनभी हसीना से तो सबसे पहले देखते हैं कि सौंग में कौन से कॉड्स लगते हैं पहला कॉड्ड है एमेजर देन एमेजर देन बी मेजर और एफ शाफ मेजर और सी शाफ मैनर तो सौंग शुरू होता है एमेजर से पहले स्लो है जो फर्स लाइन है एमेजर पे पे जाएंगे हम बी मेजर पे हो गई तो ए पे हम वापस आ गए एमेजर पे फिर रिद्म स्टार्ट हो जाएगी सेम लाइन अगें विद्रिद्म एक अजनबी हसीना से यूं मुलापा वो गई फिर क्या हुआ ये ना पूछो कुछ ऐसी बात वो गई एक अजनबी सेकेंड लाइन सेम वैसे है फिर क्या हुआ इमेजर ये ना पूछो पूछो चो पे हम जाएंगे एमेजर पे कुछ ऐसी बात बात पे बी मेजर हो गई पे वापस एमेजर पे अब स्टैंजा पे चलते हैं अब स्टैंजा पे चलते हैं अचानक आ गई यू नजर के सामने तो वो अचानक आ गई यू नजर के सामने पे हम गए बी मेजर पे जैसे निकल आ तो जैसे पे हम आगे यू नजर के सामने यू नजर के सामने जैसे निकल आ या खटा से चान इसके बाद है चहरे पे जुल्फें बिखरी हुई तो चहरे पे जुल्फें is on A major बिखरी हुई थी पे वापस E major दिन में रात दिन में रात is again on A major हो गई हो गई पे वापस पे आएंगे and then end होता है with quick strike of A A D and then वापस एक हसी से शुरू हो जाए एक हचनावी से फिर से देखते हैं वो अचानक आगई यू नजर के सामने जैसे निकल आया घटा से जाँ वो चहरे पे जुलफे विखरी हुई थी चहरे पे जुलफे विखरी हुई थी दिन में रात हो गई एक अजनावी अजना से यू मुलफा वो गई फिर क्या हुआ ये ना पूछो यू मुच हैसी पाः वो गई तो इसके सारे stanzas पे है It starts from C-sharp minor, then B-minor, then F-sharp major and then E-major Now let's understand the rhythm, the rhythm is again simple So this was the full song, the chords and the rhythm pattern How did you feel this lesson? You should know in the comments And if you like it, subscribe to the channel and like it Thank you